Adverb of degree These adverbs show in what degree or how much of it Adverb of degree में हम यह देखते हैं कि कोई काम कितना हद तक हो रहा है या फिर कोई चीज कितनी अच्छी है, बुरी है, लिमिट में है यह सब हमको Adverb of degree या फिर quantity कह लीजिए उसमें हमें देखने को मिलता है इसमें, इस sentence में verb को भी modify किया जाता है Adjective को भी modify किया जाता है कि कोई, जैसे हम कह लेते हैं These mangoes are very sweet तो यहाँ पर sweet क्या हो जाएगा Adjective और sweet को किसे modify किया जाएगा Very से तो very हमारे क्या हो जाएगा Adverb of degree आईए इसको हम example के तुरू समझते हैं I am fully prepared तो मैं तयार हूँ How much कितना तयार हूँ तो हमें answer के मिलता है fully पूरी तरीके से तयार हूँ तो fully हमारे क्या हो जाएगा Adverb of degree ठीक है ऐसे ही एक और example देखते हैं He hate a very sweet mango तो वहां पर he ate वह खाया क्या खाया बहुत मीथा आम खाया तो यहां पर sweet के adjective है तो कितना मीथा तो हमें answer के मिलता है बहुत मीथा तो vary हमारा यहां पर क्या हो जाएगा Adverb of degree She is too shy यहां पर शाय के adjective है शर्मीली है How much कितना शर्मीली है तो हम answer के मिलता है 2 बहुत शर्मीली है तो यह सब words like too, very, so, fully यह सब जितने word है यह हमारे Adverb of degree या फिर Adverb of quantity के लिजी उसके category में आते हैं जब sentence में इस तरीगे के word यूज हो तो हम समझ जाएंगे कि यह Adverb of degree है ठीक है अब हम पढ़ेंगे a relative adverb relative adverbs are used to join two sentences in words like when, where, why are used to join two sentences for example I don't know why she did not come मैं नहीं जानता कि वह क्यों नहीं आई तो यहां पर reason को जानने के लिए why का हम यूज करेंगे और why से हमें क्या दो अलग-अलग sentence को जोड़ा गया है तो यहां पर why हमारा क्या हो जाएगा relative verb I don't know मैं नहीं जानती why की क्या हूँ वह नहीं आई तो why reason जानने के लिए किसका ही उसकी आगया why क्या तो यह why हमारा क्या हो जाएगा relative verb अब प्लेस के बारे में जानने के लिए कि हम किसका यूज करेंगे वेर का और जब यह sentence के बीच में आएगा तो यह हमारा relative बर्ब है she knows वर जानती है कि राहुल कहां रहता था तो वेर से हमें अस्थान को पॉइंट सब्सक्राइब किया जा रहा है किसी अस्थान के बारे में बात किया जा रहा है तो वेर हमारा क्या हो जाएगा relative वर ठीक है कि अब हम देखते हैं इंट्रोगेटिव एडवर्ब्स इंट्रोगेटिव एडवर्ब्स वर्ट्स लाइक वेन वेन वेर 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 वाई हाउ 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 हाउएवर हाउ ओफन हाउ मच एसेट्रा अर्यूज़ पर आस्किंग क्वेस्टिंस अबाओ टाइम प्लेस रिजन मैनर एसेट्रा के राएक इंट्रोगेटिव एडवर्ब हुआ होता है जो प्रशन पूछने के लिए उस किया जाता है सेंट्रेंस में और यह किस के बारे में प्रशन करता है तो समय के बारे में आस्थान के बारे में रीजन जानने के लिए इन सब चीजों के लिए हमें question word का use करना पड़ता है एक sentence में और यह हमारा interrogative adverb कर लाता है for example did he come late वह देर से क्यों आया तो यहाँ पर reason जाने के लिए why का use किया गया है why से question किया जा रहा है तो यह हमारा क्या कहला जाएगा interrogative adverb अब time पूछने के लिए किसका किस word का use करेंगे हम when का when did he go to Delhi वह Delhi कब गया तो यह time पूछ रहा है कि कब गया तो when का use किया गया है और when हमारा क्या question word है और यह किसी time के बारे में पूछ रहा है कि वह Delhi कब गया है तो यह हमारा क्या हो जाएगा interrogative adverb अब हम देखेंगे अस्थान के बारे में where did she live वह कहा रहती है तो यह किसी place के बारे में पूछ रहा है और किस word से पूछा जा रहा है where से तो यह हमारा क्या हो जाएगा interrogative adverbs I hope you understand